के एफसी स्टाइल चिकन सारू पेटा नाम के गौँ में एक बुढ़ा रहता था उसका नाम था लचपत उसकी पतनी थी लीलावती वे दोनों एक चिकन का ठेला चलाते हुए गुजारा करते थे चिकन को अंगूटी पर जलाते थे और उस पर नमक, मिर्ची और निम्बू लगा कर लोगों को देते थे लोग उसे खाते थे और उन्हें पैसे दे कर जाते थे अरे भाई लचपत तुम्हारे पास ये एक ही तरे का चिकन खाकर ऊप गए है कोई नए विरैटी क्यों नहीं बनाते उसे तेल में डाल कर तल सकते हो ना वो बहुत स्वाधिश रहता है कुछ दिनों बाद लोग उसे खाखा कर ऊप गए और उसके ठेले के पास आना ही बन कर दिया धंदे को ठप हुए देखके मिया बीबी दोनों परेशान हो गए एक दिन एक कोरियर बॉई लचपत के घर आया उसे उसने एक पैकेक सॉमपा उसे लेते हुए लचपत क्या है दादा जी लगता है उसके अंदर आईफोन है किसी ने आपको भेजा है पर बेटा ये आईफोन है क्या चीज और मुझे कौन भेजेगा लगता है ये गलत पते पर पहुँच गया है जरा ध्यान से देखना बेटा नहीं दादा जी मैंने पते को ठीक से पड़ा है जांचा है फिर ही लेके आया हूँ आपके पास अरे आप किस्मत वाले हो दादा जी आप जानते हैं आईफोन कम से कम एक लाग रुपे का होता है क्या कर चला गया अगले दिन कार में उनके घर एक विदेशी आया वो हलो ओल मैन आप ट्रॉम रोनाल्ड ट्रॉम आम फ्रम अम फ्रम अम अमरिका सार आप नो इंगलिश अनली हिंदी हिंदी बातिंग हिंदी बातिंग इस ओके अभाई तुमारी इमान धारी हमें बोद अच्छा लगा मैं जब तक इंदिया अठा रहता हूं इसलिए मैं हिंदी जानता हूं वो आइफोन मैने ही तुमें बेजा है वो स्कुरेर बाई ने मुझे बताया कि तुमने इमान धारी से बोला कि वो आइफोन तुमारा नाई हाई एक लाख रुपे का वो फोन तुमारे हाथ लगा फिर भी तुमने मना किया कि वो फोन तुमारा नाई हाई बहुत इमान डार हो वो तो ठीक है बेटा पर वो फोन तुमने मुझे क्यों भेजा मेरी तो कुछ समझ में नहीं आती You know what old man? I am the highest paid chef in the world. यानी तुम को समझाने के लिए बोलता है मैं डुनिया का सबसे ज़ादा पैसे लेने वाला बावार्ची हूँ मैं डेश विदेश घुमता रहता हूँ मैंने करोड रुपय कमाये है मैं तुम जैसे इमानडार व्यक्टी को धूनता रहता हूँ और उनको धन की सहायता करता रहता हूँ ये लो ये पैसे रख लो कहे कर पैसे देने लगा बेटा तुम्हारा दिल बड़ा विशाल है पर मैं जो मेरे पास है उसी में खुश हूँ मुझे तुम्हारे पैसों की ज़रूरत नहीं है बेटा उन पैसों को उसे दे दिजिए जो बहुत ज़्यादा ज़रूरत मंद हो वाव ये रेली ए ग्रेट मैं तुम क्या खते रहते हो तुम्हे कोई और प्राब्लम हाई तब लच्पत ने उसे अपने बारे में और अपने धन्दे के बारे में पूरा विवरण दिया ओल मैन वी आप टुचेज विदे टाइम ओके मैं तुमको समझाता हूँ वक्त के साथ-साथ हमें भी बदलना होता है परना हम पिछे रजाएंगे इस पीडी के योकों को जो पसंद हो तुम ऐसा खाना बनाओ तुम नहीं बनाया इसलिए लोग तुमारा खाना खाके उप गया तुमसे किस ने कहा कि ओल का इस्तिमाल करना अच्छा नहीं है क्यों? हम फूरी बनाता है ठेल नहीं डालता है क्या वो सब हिल्धी नहीं है ये सब गलत प्रोपगेंडा है वो इडियट है वो लोगों को भठकाता है ये इस बात पर डिपैंड करता है कि तुम तेल कितना इस्तिमाल करता है कितने बार इस्तिमाल करता है अब मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम्हें चिकन कैसे बनाना हाए इस तरह ट्रम्प उसके ठेले पर चिकन लेगपीस और कई किसम के व्यंजन तेल में तलने लगा वो तो फूल चिकन भी तेल में तलने लगा उसने लजबत को सिखाया कि उसे कैसे बनाते है तुम तेल को बार बार इस्तिमाल नहीं करना का मांगता है वो सहत के लिए अच्छा नहीं है यही मेरा तुम्हें अद्वाइस है जदा तर लोग यही गल्टी करता है तुम वो गल्टी नहीं करना ऐसा क्यों करूंगा बेटा तुम जैसा कहते हो वैसा ही करूंगा लोग उस चिकन को खाकर उसके स्वाद को देखकर हैरान रह गए अरे वाह ये क्या ये चिकन लेख पिस इतना स्वादिश्ट है चाचा मुझे एक और पिस देना अरे वाह चाचा ये तो एकदम केफसी स्टैल का है बहुत बढ़िया अरे वाह मज़ा आ गया अब तो यहाँ आए बिना मैं एक दिन भी नहीं रह सकता ये बातें सुनकर लचपत बहुत खुश हुआ बाद में टरंप ने उसे बाई कहा और अपने कार में वहाँ से चला गया तब से लचपत खुश होकर अपना धंदा करने लगा रोटी ट्री फैंसी ड्रेस भरकपूर नाम के कौव में शीला नाम की आउरत अपने पती के मर जाने के बाद वो रोटी बेच कर गुजारा करती थी उससे मिलने वाले कमाई से अपने बेटे सागर को पढ़ाती थी वो भी बहुत मेनद से पढ़ता था और अपनी मा की मदद करता रहता था एक दिन शीला बेटे सागर अब मुझे रोटी बनाना नहीं होते बेटे अब तुम्हें ही कुछ ना कुछ करना पड़ेगा कोई बात ही मा मैं देख लूँगा तुम आराम करो टैकर उस दिन से वो खुदी रोटी बना कर बेचता था हर रोज जो रोटी बच जाते थे वो एक गाय को खिलाता था घर खाली हाथ लोटता था ये देख कर शीला क्यू बेटे पहले तो रोज रोटी बच जाते थे आज कल एक भी रोटी नहीं बचती है क्या बात है क्या इतनी अच्छी बिक्री हो रही है नई मा कुछ रोटी बची थी उन मैं खा गया ठीक है बेटा तुमने खाया तो अच्छा है मुझे फिकरता कि कहीं तुम उन्हें फेक तो नहीं दे रहे नई मा दिन बर रोटी बेशने में मेरा टाइम निकल जाता है शहर जाकर फेशन शो में भाग लेना चाता हूँ और उसके लिए बहुत पैसे खर्च होते हैं और अपने पास पैसे नहीं है ठीक है बहुत कुछ करने का दिल तो करता है पर अपनी हैसेद भी होनी चाहिए न मुझे तो ये रोटी बेशकर ही गुजारा करना होगा बेटे मुझे बताना चाहिए था न कि तुम्हारे इतने बड़े बड़े सपने हैं कल से में रोटी की दुकान संभाल लूगी तुम जो करना चाते हो उस पर ध्यान दो बेटा कल से नहीं मा ये नहीं होगा उसमें बहुत पैसे खर्च होते हैं हमें डेर सारे रोटी बना कर बेशने होगे तब जाकर मेरे सपने पूरे होंगे मा बेटे तुम अपने काम में लगे रहो रोटी उनको मैं संभाल लूगी शीला रोटी बेलते बेलते एकदम से नीचे गिर गई, सागर दोड़ता हुआ गया और अपने मा को एक डॉक्टर के पास ले गया, उसे जांच के डॉक्टर, बेटा ये काफी कमजोर है, सहद भी ठीक ठाक नहीं है, इनका ठीक से ख्याल रखना, वरना इनके जान को खत्रा ह इनका ओपेशन करना ज़रूरी है, और उसके लिए बहुत पैसे चाहिए, पर डॉक्साप, हमारे पास इतने पैसे नहीं है, ठीक है, पहले पैसे कमा लो, फिर इनने ले आना, तब तक अगर वो बची रही, तो उनका इलाज कर दूँगा, वरना भगवान की मर्जी, मैं तब सागर हताश होकर अपने मा को घर ले आया, और घर में ही उनका देखबाल करने लगा, बस मा की देखबाल करते हुए सागर को देख कर शीला, बेटा, मैं तुम्हारी मदद करना चाहती थी, और खुद मैं तुम पर बोज बन गई हूँ, ना मा, ऐसा ना कहो, मेरे सपन रोटी खिलाता था, वो आई, उसे देखकर सागर, हे गो माता, आज हम रोटीयों की दिकार नहीं खुल पाए, मा की तबियत ठीक नहीं है ना, कल सर तुम आ जाना, तुम्हें अच्छे अच्छे रोटीयां खिलाऊंगा, तब उसकी मात देखकर, अच्छा, तो ये बात है बेटा, रोज रोटी ऐसे खाली होते थे, तब वो गाए सागर को एक जगा ले गई, वहाँ देखा, तो वहाँ एक रोटीयों का पेड था, जैसे ही गाए उस पेड के पास गई, तो पेड से रोटी गिरने लगे, उसे देखकर सागर, अरे वा, रोटीयों की बारिश, बह अब मुझे और मेरी मा को कोई चिंता नहीं है, कहकर, हर रोज उस पेड से रोटी तोड़ता था, और उन्हें बेच कर गुजारा करता था, कुछी दिनों में उन्हें काफी लाब हुआ, मा को हस्पता ले जाकर उन पैसों से उनका इलाज कराया, शीला बिस्तर पर ही लेट बेटा, मुझे हर रोज रोटी लाकर खिलाओ ना बेटा, सागर ठीक है कहकर, हर रोज मा को रोटी लाकर देता था, मा उन रोटियों से सागर के लिए एक बहुती बढ़िया रोटी फैंसी ड्रस बनाया, रोटियों के टोकरी के साथ आये हुए सागर से, बेटा, अब रोटी फैंसी ड्रस दिखाया, उसे देखकर सागर, वाँ, मा यह तो बहुत ही प्यारा है, तुमने इसे कैसे बनाया मा, इतना बढ़िया आइडिया, तुमें कहां से आया, बेटे, तुम फॉरण इसे पहन कर फैशन शो में भाग लो, जाओ, सागर उसे पहन कर फैशन शो देते हुए, मा, यह रहा तुम्हारा मेहनत आना, मैं उस फैशन शो में विजय ही रहा, सब तुम्हारे ये रोटी ड्रस के ही बात कर रहे थे, गहरे थे, कि ये रोटी डिजैन किसने बनाया, ये ज़रूर किसी मशूर डिजैनर ने ही बनाया होगा, ऐसा वो कह रहे थे मा, ये सुनकर मुझे बहुत गर्ब मैसूस हुआ, मा, तब मैंने उन्हें बताया, कि ये मेरी मा ने डिजैन किया है, ये सुनकर सब खुशो कर ताली बजा रहे थे मा, कहकर अपने खुशी मा के साथ बांटने लगा, ये सब सुनकर शीला, बेटा, ये सब उस रोटी पेड का क माल है, जो उस गाई ने हमें दिखाया था, उन दोनों को प्रणाम करना चाहिए बेटा, कहकर उन्हें प्रणाम किया,